दंगल अभी जारी है। बृजभूषण और पहलवानों के बीच दंगल अभी थमा नहीं है। ये अलग बात है कि सरकार के साथ बातचीत में पहलवानों ने इस बात पर सहमति जताई थी कि 15 जून तक वो कोई धरना प्रदर्शन नहीं करेंगे और 15 जून की तारीख तय की गई थी कि इस दिन तक पहलवान ये इंतज़ार करेंगे कि बृजभूषण के खिलाफ निर्णायक कार्रवाई होती है या नहीं। लेकिन 15 जून की तारीख से चार दिन पहले ही अपने इलाके में, अपने गढ़ में बृजभूषण शरण सिंह ने अपनी ताकत का इजहार कर दिया। एक भारी भरकम रैली में बृजभूषण खूब गरजे। भारतीय जनता पार्टी का उत्तर प्रदेश का संगठन का नेतृत्व वहां मौजूद था और सबके बीच बृजभूषण गरजे और खूब गरजे। कविता भी के जरिए भी अपनी बात कही और शायरी के जरिए भी अपनी बात कही और रामचरितमानस की चौपाइयों को भी उद्धृत किया। और सबसे बड़ी बात ये कि भारतीय जनता पार्टी अपने लोकसभा के उम्मीदवारों की सूची जब जारी करेगी तब करेगी 2024 में, लेकिन बृजभूषण ने सबके सामने ताल ठोक कर ऐलान कर दिया कि मैं कैसरगंज से ही चुनाव लड़ने जा रहा हूं। यानी बृजभूषण ने अपनी टिकट खुद अनाउंस कर दी। अब भाजपा के नेतृत्व को तय करना है कि वो बृजभूषण शरण सिंह की इस घोषणा को अपनी लिस्ट में यथावत शामिल करेगी या नहीं करेगी, वो बात की बात है। लेकिन बृजभूषण के तेवर और कलेवर बता रहे हैं कि बृजभूषण आ, किसी भी किस्म के दबाव में आने को तैयार नहीं। और दूसरी तरफ पहलवानों के लिए हरियाणा में एक ऐसा जनसमर्थन पैदा हो रहा है जिसकी अगुवाई खाप पंचायतें कर रही हैं। हरियाणा की राजनीति में खाप पंचायतों का एक अपना रोल है और वो केवल हरियाणा नहीं, वो पश्चिमी उत्तर प्रदेश को भी प्रभावित करते हैं और वो राजस्थान के कुछ हिस्सों को भी प्रभावित करती हैं खाप पंचायतें। जंतर मंतर से आंदोलन भले ही समेट लिया गया हो, लेकिन अब वो हरियाणा के गांव-गांव में फैल रहा है धीरे धीरे। दोनों तरफ से देखो और इंतजार करो कि रणनीति अपनाई जा रही है। पहलवानों के तेवर भी जस की तस हैं और बृजभूषण के तेवर भी जस की तस हैं। बीच में खड़ी है सरकार और भारतीय जनता पार्टी। पंद्रह तारीख की लक्ष्मण रेखा सामने है, बहुत दिन बचे नहीं। क्या होगा? बृजभूषण झुकेंगे, पहलवान समझौता करेंगे या बृजभूषण जेल जाएंगे? क्या होगा? ये बड़ा सवाल है और जो कुछ होगा उसका असर राजनीति पर भी पड़ेगा।